नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं My CBSE Class. तो इलेवेंथ और नाइन्थ का जो रिजल्ट का आप वेट कर रहे थे और उसका रिजल्ट आ चुका है। कई बच्चों ने अपना रिजल्ट देख लिया और बहुत सारे बच्चे पास हो गए हैं और बहुत सारे बच्चे फेल और कईयों का compartment आया है। तो लेकिन जो ये थंबनेल आप देख देख पा रहे हैं आसानी से, compartment और नया नियम दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस में जो compartment का नियम है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। मेरे भी समझ में नहीं अब की बार इन्होंने किया ही क्या है। यहाँ पे आप देखेंगे फेल, ज़्यादातर बच्चे अब की बार फेल कैसे हो गए, नियम ही ऐसा है compartment वालों का। इससे पहले क्या नियम था कि जो दो या एक या एक से ज़्यादा अगर दो सब्जेक्ट में अगर फेल है तो उसे compartment देना पड़ता था, लेकिन अब की बार ऐसा कुछ है ही नहीं। अब की बार जो एक में फेल है वही compartment देगा और जो दो, दो सब्जेक्ट में फेल है वो परमानेंट उसे फेल कर दिया गया है, उसे दोबारा से ग्यारहवीं या नौवीं पढ़नी पड़ेगी। जैसे कि अगले स्लाइड में देख रहे हैं, मैंने नाम और जो बाकी चीज़ें वो हाइड कर दी है, क्योंकि यार प्यारे बच्चे जो फेल होगा उसका सब कुछ दिखाना ठीक नहीं है ना। तो फेल था यहाँ पे, आप जैसे कि ऑनलाइन किसी का भी आप आसानी से चेक कर सकते हो, इस, इस प्रकार से फेल है। तो वो सोचा कोई बात नहीं यार, मैं तीन सब्जेक्ट में फेल रहा हूँ तो वो भी देखना चाहिए मैं कौन कौन से सब्जेक्ट में फेल रहा हूँ। लेकिन जैसे ही अग, एक अगले स्लाइड दिखाता हूँ मैं आपको, इस वाले स्लाइड में पूरा पूरा इसमें पूरा आपका जो कहते हैं मार्कशीट कि जिसमें जिसमें आप देख के आसानी से देख सकते हैं किसमें कितने मार्क्स आए, उसमें आप आसानी से देख के देख सकते हैं। फिलहाल तो ये पूरी मार्कशीट है, वीडियो पोस्ट करके देख सकते हैं किसमें कितने नंबर है। मैंने इस बच्चे का भी हाइड कर दिया क्योंकि प्यारा बच्चा यार ये भी फेल हो चुका था, तो फिर मैंने सोचा क्यों ही इसका दिखाएं, लेकिन आप लोगों के लिए और ताकि नाम हाइड करके बाकी और चीज़ समझा सकूँ कि दो सब्जेक्ट में जो बच्चा फेल हो रहा है उसे परमानेंट फेल कर रहे हैं, मेरे भी समझ में परे परे हैं। आप यहाँ देख रहे हो ये बच्चा फेल है। अब देखेंगे किस में कितने आपके चल रहे हैं। फिलहाल हम दो ही चीज़ को ध्यान रखेंगे यहाँ पे, total term first term second, ठीक है, और ये आपके हैं अस्सी नंबर वाले पेपर और ये आपके बीस नंबर के प्रैक्टिकल, ठीक है। तो इन चीज़ों को ही ध्यान में थोड़ा सा देखते हैं कौन किस में चीज़ चीज क्या चल रहा है। इसके बाद compartment का पेपर आ गया, जो बच्चा फेल होगा उसके बाद में बाद में भी चर्चा करेंगे लास्ट में क्या करना है क्या नहीं करना है। तो यहाँ से आप देखेंगे यहाँ पे इसका आ, ये बच्चा है पहले पैंतालीस, चलो इसमें पास बयालीस, इसमें पास ठीक है छत्तीस, इसमें पास पचपन, इसमें पास, मतलब अगर तैंतीस सौ में से अगर आपके तैंतीस आ रहे हैं तो आप बिल्कुल पास है, ये तो आपको बिल्कुल क्लियर ही है। लेकिन इसमें हुआ क्या, सीन क्या हुआ कि ये बच्चा इसमें बत्तीस बत्तीस ठीक है, और एक में अट्ठाईस, तो दो सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें ये बच्चा फेल है। एक में एक नंबर से फेल है, माना एक में थोड़े से ज़्यादा है लेकिन एक में एक नंबर से फेल है, लेकिन इस बच्चे को यहाँ पे फेल कर दिया गया है, ठीक है, इस बच्चे को यहाँ पे फेल कर दिया गया।
इससे तो यही समझ में आ रहा है ना, जो दो सब्जेक्ट में फेल है उसे फेल कर दिया गया। मैंने इस बच्चे से बात भी किया था कि आपने प्रिंसिपल के जा, पास जाके आपने पूछा तो बोला भैया हमने प्रिंसिपल के पास जाके पूछ लिया है, प्रिंसिपल भी कह रहे हैं आपके बाद जो दो सब्जेक्ट में फेल है उसे परमानेंट फेल कर दिया गया है, उसे दोबारा से इलेवंथ करनी पड़ेगी, उसके पास दूसरा कोई चारा नहीं है। हाँ, ओपन से अगर आप ट्वेल्थ कर सकते हैं वो अलग बात है। अगर इस टॉपिक आप जानना जानना चाहते हैं कि आप इलेवंथ में फेल है, ओपन से ट्वेल्थ कैसे करें, तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और ट्वेल्थ वैसे भी हो जाएगी। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि compartment का पेपर दे के आप निकल जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और compartment का पेपर केवल एक सब्जेक्ट में फेल है तभी देना होगा। और दूसरी बात, कंफर्मेशन कैसे हुई है? कंफर्मेशन अब यहाँ पे ये देखो, अगले स्लाइड में आप देखेंगे डेट शीट, जो कंफर्मेशन आ रही है डेट शीट्स के, जो compartment का पेपर होगा उसकी डेट शीट भी डीओई ने रिलीज़ कर दी है, ठीक है। इसकी और हम देखेंगे common compartment school examination CCSE 2022-23। तो प्यारे बच्चों ठीक है, तो 17 अप्रैल से नाइन्थ और इलेवेंथ, नाइन्थ और ये रहा आपके नाइन्थ के और ये रहा आपके इलेवेंथ के compartment के पेपर होंगे। आठवीं तक ऐसा कुछ सीन नहीं था, आठवीं तक बच्चे को फेल पास ज़्यादा जैसे मैंने आपको बताया ज़्यादातर सभी बच्चों को आठवीं तक पास कर दिया गया, लेकिन इलेवेंथ और नाइन्थ में यही तो सीन रह जाता है, बच्चे वेट करते रहते हैं, उनको पता डर रहता है इसी चीज़ का और वही हो ही जाता है। नाइन्थ और इलेवेंथ वालों के compartment की जो है वो डेट शीट आ चुकी है, आ, ये रहा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो 17 अप्रैल से आपका स्टार्ट है, तो जो एक सब्जेक्ट में फेल हुआ है प्यारे बच्चों वो अपना तैयारी करना स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो हिंदी का है, अकाउंट का, सोशोलॉजी, ठीक है, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस या physical physics sorry physics, English, physical education, mathematics और नाइन्थ वाले का social science, maths, natural science, English, Sanskrit, ठीक है, हिंदी। तो अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दे। तो दो सब्जेक्ट में फेल है, जैसे मैंने आपको पहले वीडियो बताया था, ओपन से आप करना चाहते हैं ट्वेल्थ तो कर सकते हैं, लेकिन आपके पास अगर रेगुलर करना है तो आपको दोबारा से अपीयर होना पड़ेगा पूरे साल। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको बहुत कुछ हद तक कंक्लूजन तो निकल ही गया होगा। जैसे ही कोई नया इन्फॉर्मेशन आता है, कोई नई नोटिफिकेशन आती है compartment को लेके, तो मैं ज़रूर इस पर इन्फॉर्मेशन मैं आपको ज़रूर शेयर करूंगा, ताकि आप लोग भी क्रिस्टल क्लियर रहें। और दो सब्जेक्ट में अगर जो फेल है उसके लिए तो जो मेरे लिए जब मैंने सुना तो ये मेरे भी समझ में नहीं आया था। मैंने नेट पे कई जगह सर्च करके देखा कि ऐसा कहीं नहीं होता है, कम से कम दो में होता है तो उसे मौका दिया जाता है compartment के, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हुआ है। तो देख के मैं भी भौचक्का रह गया हूँ। और चलिए, उम्मीद है वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा। कुछ इन्फॉर्मेशन मिले तो कमेंट करिए, ताकि जो आपकी समस्या है और वो बच्चों की समस्या होती है। मैंने कई बार देखा है कमेंट में आप लोग आपस में अपनी डिस्कशन कर करते हैं तो और बच्चों को लगता है कि नहीं उनके साथ नहीं या दूसरों के साथ भी हो रहा है, तो थोड़ा कहीं ना कहीं माइंड को रिलैक्स मिलता है। देखो कुछ समाधान तो नहीं होता, लेकिन हाँ दिमागी तौर पर थोड़ा सा आराम मिलता है, नहीं यार ठीक है औरों के साथ भी हो रहा है, तो ह्यूमन नेचर ही ऐसा है। तो My CBSE Class की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
जय हो, जय हो।